कभी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इस STOCK EXCHANGE के काम में प्रॉब्लम्स होती हैं?
तो जी STOCK EXCHANGE के अंदर हमारे पास एक के एम आई का कराची मिज़ान इंडेक्स के नाम से, इंडेक्स थर्टी के नाम से है, जो कि शरिया कंप्लायंट कंपनीज हैं, जिनके पास शरिया कंप्लायंस का सर्टिफिकेट भी होता है और वो सिर्फ ऐसी कंपनीज में जिसके अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं जो जो सूद से पाक हैं और जिनके ऊपर आपको आ, वो मिला हुआ है।
ओके, सही सही सोच
एक और चीज़ जो लोगों को नहीं रियलाइज करते वो ये लोग अक्सर समझते हैं कि जी हम बैंकों में पैसा रख लेते हैं, आजकल रेट बहुत ज़्यादा मिल रहा है, इक्कीस परसेंट रेट मुझे साल में मिलेगा।
हम्म
लोग ये रियलाइज नहीं करते कि अगर आप अच्छी मार्केट, अच्छी आ, किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो साढ़े सात परसेंट एक दिन में आप कमा सकते हैं।
हम्म
That is the lock that we have in the stock exchange. तो अगर आप मिसालन कोई गाड़ी की कंपनी हो गई, कोई सीमेंट की कंपनी हो गई, किसी और की कंपनी हो गई, जो आपको पता है कि जी उसमें आपकी फिर रिसर्च आ जाती है।
हम्म हम्म हम्म
आप रिसर्च करें, आप देखें कि जी कौन सी कंपनी आपको लग रही है कि जी अच्छी होगी।
ओके
अभी I T के लिए एस I F C का हिस्सा बन गया है, उसके अंदर चीजें लाई जाएंगी कि I T के एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं, तो आप I T companies देखें कौन सी हैं।
हम्म हम्म
अगर कोई उसके अच्छे रिजल्ट्स आते हैं तो साढ़े सात परसेंट एक दिन में आप कमा सकते हैं। तो उधर आपको इक्कीस परसेंट साल बाद मिल रहा है, इधर साढ़े सात परसेंट एक दिन में बना सकते हैं।
हम्म
ऐसी कंपनियां हैं। अब सो Pakistan STOCK EXCHANGE ने पिछले आपके जुलाई से लेके अब तक चालीस परसेंट का रिटर्न दिया है पूरे इंडेक्स की अगर मैं आपको बात करूं।
हम्म
ऐसी कंपनियां भी जो है जो सौ फीसद बढ़ गई हैं पिछले चार तीन चार महीने के अंदर because of the performance, क्योंकि लोगों को अब नजर भी और, और जो अच्छी बात है वो ये है कि लोगों का कॉन्फिडेंस Pakistan में, जब मार्केट मार्केट जो है वो आपके मुल्क का कॉन्फिडेंस दिखाती है।
हम्म हम्म सही, हाँ,
जब market is not doing well तो इसका मतलब है कि लोगों का कॉन्फिडेंस नहीं है मुल्क के अंदर।
हम्म हम्म
जब मार्केट अब हमारी ऑल टाइम हाई के ऊपर इस वक्त आपने शायद सुना हो, बड़ा उसके बारे में चर्चा भी हो रही है कि ऑल टाइम हाई पे है, वो इसलिए क्योंकि लोगों को नजर आ रहा है कि इंशाल्लाह आगे जाके भी अब उम्मीद बन रही है। वो जो उम्मीद की बात कर रहे थे वो अब बढ़ती जा रही है, मायूसी कम हो रही है और लोग ज्यादा से ज्यादा STOCK EXCHANGE के अंदर इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं।
हम्म सही। लेकिन अभी भी अगर मैं ये बात करूं महमूद साहब कि अभी भी STOCK EXCHANGE के बारे में हमारे यहाँ उस तरह से अवेयरनेस नहीं है जैसे होनी चाहिए।
आप बिल्कुल सही कह रही हैं और इसी वजह से ये मैंने कंपनी जो बनाई थी वो बनाई इस वजह से थी कि मुझे रियलाइज होता था, लोग बोलते थे जी या हम लोग बैंक में पैसा रख लें, या हम DOLLAR खरीद लेते हैं, या सोना खरीद लेते हैं, या कमेटी डाल लेते हैं, या हम लोग जो है जमीन खरीद लेते हैं।
हम्म हाँ, हम्म सोना खरीद लेते हैं। हाँ हाँ
जमीन अगेन अगर आप मिडिल क्लास या लोअर क्लास के लिए देखें बहुत मुश्किल है पैसे जमा करके आप जो है पैसे डालें और जमीन खरीदें, वो उसको मैं डेड एसेट कहता हूँ, उसको आपको से कोई रिटर्न नहीं हो रहा है।
हम्म
इधर STOCK EXCHANGE के अंदर आपको डेली अगर देखें इसमें नफा नुकसान दोनों है, ये बात जरूरी है कि लोगों को पता हो।
हम्म
बैंक के अंदर आप पैसा रखेंगे आपको साल के बाद इक्कीस परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा, आपका कैपिटल कम नहीं होगा, ठीक है जी।
हम्म हम्म
इसमें नफा नुकसान दोनों है, इसमें अल्लाह ना करे नुकसान भी हो सकता है, लेकिन अगर आप रिसर्च करके किसी अच्छी कंपनी में पैसे डालेंगे, अगर आज उसकी कीमत गिरी है तो कल वो बढ़ भी सकती है और बहुत आसानी से बढ़ सकती है।
सेकेंडली एक और चीज़ होती है जो लोग रियलाइज नहीं करते, वो डिविडेंड भी होता है। डिविडेंड ये होता है कि जो अगर आप कंपनी में शेयर आपने ले लिया, आप उसके हिस्सेदार बन गए, उसके PROFIT जो है उसको वो अपने शेयर अपने शेयर ओनर्स के बीच में वो बांटते हैं, तो आपके पास जितने शेयर हैं उतना आपको मिल जाएगा रिटर्न।
हम्म सही।
ऐसी भी कंपनी है जो कि तीस पैंतीस परसेंट डिविडेंड यील्ड सिर्फ दे रही है, यानी इसका ये मतलब हुआ कि उनके आपने लेट से कि आपने अगर दस रुपए का शेयर खरीदा है तो साढ़े तीन रुपए आपको डिविडेंड के थ्रू वापस मिल गया, तो वो दस रुपए से अगर बारह रुपए पे हो गया तो बीस परसेंट आपका वहां बना और पैंतीस परसेंट आपको आपको डिविडेंड मिल गया, तो आपने तो पचपन परसेंट साल में मुनाफा कमा लिया ऐसे।
सही। हाँ। सही। हम्म
और ये चीज लोगों को नहीं पता।
हम्म
DOLLAR भी जब लेते हैं तो वो DOLLAR कभी ऊपर कभी नीचे होता रहता है। दूसरे नंबर पे अगर आपको इस्तेमाल आपको जरूरत नहीं है DOLLAR कहीं बाहर जाके इस्तेमाल करने की, तो फिर तो आप मुल्क का नुकसान कर रहे हैं DOLLAR लेके, क्योंकि मुल्क में वैसे ही कमी है।
हम्म हम्म हम्म
ऐसी गोल्ड भी जो है वो आपको कुछ कमा के आगे नहीं देती, वो बस पड़ा रहता है।
हम्म
अगर कोई शादी या किसी के लिए आपको चाहिए हो तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आपने सिर्फ INVESTMENT के लिए लेके रखा हुआ है तो फिर तो आ, लोगों को ये नॉलेज करवाने की हम कोशिश कर रहे हैं कि जी आप स्टॉक मार्केट की तरफ देखिए।
हम्म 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 सही। आप तो उसके लिए तालीम दे रहे हैं और आपने कहा भी, लेकिन आपको लगता है कि कुछ कोई ऐसा इंस्टीट्यूट होना चाहिए प्रॉपर जहाँ पे ये बताया जाए, इसकी तालीम दी जाए, अवेयरनेस दी जाए?
अब यूनिवर्सिटीज़ ने डिफरेंट ने स्टॉक इस पे शुरू भी कर दिया। हमारी भी एक यूनिवर्सिटी है, उसके ऊपर भी हम लोग मेक श्योर करते हैं दैट हमारे ऊपर एक STOCK EXCHANGE के ऊपर कोर्स भी होते हैं।
हम्म हाँ बिल्कुल। हम्म
काफ़ी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ Pakistan में और भी हैं और और दूसरे ब्रोकरेज हाउसेज भी हैं जिनने अब देख के इसके ऊपर काम शुरू किया है नॉलेज बढ़ाने का।
हम्म हम्म
और इसके अंदर ख़ास तौर पर हमारी जो एस ई सी पी और Pakistan STOCK EXCHANGE है उसने बहुत अच्छे पॉजिटिव स्टेप्स लिए हैं। अब हर चीज़ ऑनलाइन हो जाती है।
सही।
जब हम लोगों ने शुरू किया था ये काम, जब रीलॉन्च की थी मैंने कंपनी दो हज़ार अठारह में, तो उस वक्त अगर मैं अपने भाई को भी कहता था अकाउंट खुलवा लो तो वो भी साइन कर करके थक जाता था, क्योंकि छब्बीस जगहों पे आपका साइन की जरूरत होती थी।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। ऐसे ही है।
अब ऑनलाइन आपको एक जगह पे साइन करना है, ऑनलाइन फॉर्म फिल करें और सारी इन्फॉर्मेशन फिल हो जाएगी और विद इन अ डे आपका अकाउंट खुल जाएगा।
हम्म सही।
तो ये जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है ये बहुत बेहतर अब हो गई है।
हम्म हम्म
और ख़ासतौर पे ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनको इन्वेस्ट करने का मौके दिए जा रहे हैं।
हम्म
रोशन डिजिटल अकाउंट्स के नाम से, आर डी ए के नाम से हुआ है।
हम्म
इसके अंदर बहुत ज़्यादा फॉरेन इनकम Pakistan के अंदर हमारे पाकिस्तानियों की जो बाहर रहते हैं वो आई है और STOCK EXCHANGE के अंदर भी INVESTMENT आई है।
हम्म
तो ये पॉजिटिव स्टेप्स लिए जा रहे हैं जो कि जिसकी वजह से अब चीज़ें बेहतर हो रही हैं।
हम्म
और अगेन एज I said कि उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह चीज़ें और बेहतर से बेहतर होती रहेंगी।
इंशाल्लाह। आप आ, हम जो हैं वो हमारा मुल्क, हम सब आलमी इदारों की तरफ से प्रेशराइज हैं, उनकी शराइत, उनके ऑर्डर्स, उनके रूल्स, हम उनको फॉलो कर रहे होते हैं। तो क्या सोचते हैं आप, क्या हमारे मुल्क का फ्यूचर इस तरह से ज़्यादा ब्राइट है?
जी देखें, I am F जो है उसको वो हमारा लास्ट मेजर रिजॉर्ट है। आप जो है वो आपको उस वक्त पैसे देता है जब आपको कोई और देने के लिए पैसे तैयार नहीं है।
हम्म
तो इसका ये मतलब है कि आपकी इस हालात पे आप पहुंच गए कि आप समझ लें कि आपको वेंटिलेटर पे लगाना ज़रूरी हो गया मुल्क को, which is unfortunate.
हम्म हम्म
लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बोला कि अभी भी ऑल is not lost, उम्मीद अभी भी है।
हम्म
हमें अपनी चीज़ें अगर हम बेहतर कर लें, जो हम लोग अपने अपने अखराजात हैं मुल्क के, उनको उनको जो है हम लोग बैलेंस करें, अपने टैक्सेस हम लोग दें, हम लोग जो है मेक श्योर करें कि हम लोग फजूल चीज़ों के ऊपर पैसे ना खर्चें, यूनिवर्सिटियों पे, अस्पतालों में में भी पैसे खर्च लें।
हम्म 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 हम्म
यूनिवर्सिटियों में जैसे आपने बताया कि बोल रही थी आपके ऐसा कोई इंस्टीट्यूट होना चाहिए जिसमें लोग हुनर सीख सकें या STOCK EXCHANGE के बारे में या बाकी चीज़ें सीख सकें।
हम्म बिल्कुल। हम्म
इसमें अगर मुल्क के पैसे अगर हम लोग खर्चें तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। इस वक्त अनफॉर्चुनेटली ऐसी काफ़ी कंपनियां जो नुकसान में हैं, लेकिन हम उनको चलाते जा रहे हैं, तो ज़रूरी है कि उनको प्राइवेटाइज करें या उनका कोई नतीजा निकाला जाए ताकि उनका जो हमें लॉस मुल्क को हो रहा है वो होना बंद हो सके।
हम्म हम्म
क्योंकि हम करते ये हैं कि हम लोग कर्जा लेते हैं और फिर वो कर्जा लॉस मेकिंग कंपनियों में डाल देते हैं, तो इकोनॉमिक सेंस ये नहीं होती।
हम्म
अगर आपकी अपनी कंपनी होती और वो सिर्फ आपको नुकसान ही करवा रही होती तो आप कर्जा लेके उसमें और पैसे नहीं डालते, आप बोलते इसको बंद करो, कुछ और काम कर लेते हैं कर्जा लेके।
हम्म हम्म
नुकसान में और नुकसान करने का फायदा कोई मुल्क के लिए नहीं है।
सही।
तो it's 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 time कि हम लोग फैसले करें।
हम्म
अगेन मुश्किल फैसले हैं, आ, लेकिन मुल्क की बेहतरी के लिए और मुल्क की स्टेबिलिटी के लिए ज़रूरी है कि हम लोग लें। तो I am F के पास जाना हमारी मजबूरी थी, ज़रूरी है कि हम इसको अब अपना प्रोग्राम इंशाल्लाह कंप्लीट करें।
हम्म
और आ, हमारे हमसाए जो हैं वो भी, आ, इंडिया भी I am F के पास था, वो भी I am F के पास गया था। आज आप उनके मुल्क को देखें, उन लोगों ने क्योंकि एक स्टेप्स लिए, मुश्किल डिसीजन ली, तो अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते। हम तो हमेशा अपने आप को समझते हैं हम उनसे बेहतर करेंगे इंशाल्लाह।
हम सिर्फ क्रिकेट में बेहतर करने की कोशिश करते हैं, बाकी तो हमारे मुल्क में। अच्छा महमूद साहब, सिक्सटी फाइव परसेंट अगर हम बात करें यंग पॉपुलेशन है, अभी आपने भी कुछ देर पहले जिक्र किया कि हम इस मामले में बड़े खुशनसीब लोग हैं, किस तरह से यूटिलाइज किया जाए यंग जनरेशन को?
जी, सबसे पहले उनको again as I would say कि मायूसी ख़त्म की जाए। आपने जैसे पहले आपने जी
एग्जैक्टली. मैं अभी आपकी बात आपने शुरू कर दी थी काटना, मैंने मुनासिब नहीं समझा। अब तो हमारे बच्चे जो हैं वो हमने जो अपनी ज़िंदगी में अपनी लाइफ में नहीं सुना, एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस, इन सब का शिकार हो चुके हैं और बहुत लोग जो है वो इसके ट्रीटमेंट की तरफ जाते हैं और वहाँ पे भी फिर आपको पता है कि वो जो भी उसका ट्रीटमेंट होता है उसके भी बड़े साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो ये सारी चीज़ें भी साथ साथ चल रही हैं।
जी जी बिल्कुल, अगेन वो मायूसी इतनी हो गई है, मायूसी इसलिए भी हो गई उसमें I would I would say कि सोशल मीडिया का भी बहुत बड़ा इफेक्ट है, क्योंकि लोग हर वक्त टिकटॉक या इंस्टाग्राम या फेसबुक पे तस्वीरें देखते रहते हैं और लोगों की और सोचते हैं कि जी हमारा ऐसा क्यों नहीं हो सकता। तो उस पर मेरी उनको हमेशा मैं यही बोलता हूँ कि कोई अपनी गंदी चीज़ सोशल मीडिया पे नहीं लगाता, अपनी अच्छी से अच्छी पोर्ट्रे करने की कोशिश करता है।
हम्म
तो हो सकता है उनकी उनकी ज़िंदगी जो है वो इतनी अच्छी ना हो जितनी कि वो आपको पोर्ट्रे कर रहे हैं, लेकिन आप आप टिकटॉक्स और बाकी चीज़ों पर टाइम ज़ाया करने से बेहतर है कि आप अपनी पढ़ाई के ऊपर फोकस करें।
हम्म हम्म
मेरा उनको ये मशवरा होगा।
अगेन एज I said पहले कि कोई हुनर सीख लें, अगर आपके पास कोई हुनर होगा तो फिर आप कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप, ज़रूरी नहीं है कि हर बंदा डॉक्टर बने, आप I T का कोई कोर्स कर लें, कोई I T की चीज़ सीख लें, तो अब तो आप Pakistan में बैठे हुए डिफरेंट अमेरिकन कंपनियां, मुल्क भर की कंपनियां लुकिंग फॉर पीपल दूसरे मुल्कों में जो उनको वो हायर कर सकें, I T developers को।
हम्म हम्म
इसके ऊपर तो कोर्सेज हो जाते हैं, आपको यानी कोई चार साल की डिग्री करने की जरूरत नहीं है। चंद महीने की आप अगर एक कोर्स कर लें I T के ऊपर तो आप I T development शुरू कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको DOLLAR के अंदर इनकम मिल सकती है।
hmm
आ, साथ साथ इसके अंदर अगेन जैसे मैंने बोला कि मेहनत is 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 the base base आप अपनी स्ट्रॉन्ग करेंगे तो उसके ऊपर इंशाल्लाह फिर मंजिल बना सकेंगे।
हम्म सही। अच्छा, अभी आ, मैंने सऊदिया के हवाले से सुना कि बड़े ताल्लुकात हमारे उनसे अच्छे हो रहे हैं और ये सारी चीज़ें, तो उसके बारे में भी कुछ बताइए।
जी बिल्कुल, सऊदीया के अंदर जो है बहुत बड़ा चेंज आया है, बहुत रिमार्केबल चेंज है।
हम्म
उनने जिस तरीके से अपने चेंजेस पिछले चंद सालों में लेकर आए हैं वो एक मुल्क ही अलग लगता है।
हम्म
आ, हम लोगों का वहाँ पे हम लोगों ने के ट्रेड का ऑफिस भी अल्हम्दुलिल्लाह दो ढाई महीने पहले हम लोगों ने लॉन्च किया, तो हमारी वहाँ पे कंपनी भी है।
जी।
आ, तो हम लोग जब उधर पहले जाते थे तो अल्हम्दुलिल्लाह उम्रा या हज करते थे, वापस आ जाते थे, कभी बिजनेस का देखा नहीं कि कैसा होता था।
हम्म
कभी जाते भी थे तो देखते थे कि जी कोई पाकिस्तानियों के लिए अपॉर्चुनिटी थी नहीं। और हमें अनफॉर्चुनेट बात, जैसे मैंने आपको बोला कि हम सिटीजन तो सिर्फ Pakistan ही के हैं, इधर ही हमारी वैल्यू है, बाकी मुल्कों में हमेशा हमें देखा जाता था कि जी कहीं बाहर से आए हैं।
हम्म
लेकिन अब जो हम लोग देख रहे हैं वो पाकिस्तानियों की तरह के टुवर्ड्स जो एटीट्यूड है वो काफ़ी चेंज हो गया है।
हम्म
They become very welcoming, आपको वो बहुत welcome भी कर रहे हैं, आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी दे रहे हैं।
okay. हाँ।
और जो हमारी वहाँ पे लोगों से बातचीत हुई है, जो सऊदी नेशनल्स हैं, वो ये बोलते हैं कि जी उनको मैंडेट दिया गया है कि आप पाकिस्तानी कंपनियों के साथ काम करें, जो कि एक बहुत अच्छी खुश आइंद चीज़ है हमारे मुल्क के लिए।
हम्म अच्छा, वेरी नाइस।
तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, जैसे हम लोग गए हैं वैसे और लोगों को भी मैं इंकरेज करूँगा कि जाके देखें आप क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि आप मिल के उनके साथ काम कर सकें।
हम्म हम्म
इसके अंदर हमारी जो गवर्नमेंट है, अगेन एस I F C भी जो है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा एस I F C का जो I T delegation गई थी, मैं उसके उसका भी मैं हिस्से में हिस्सा था क्योंकि मेरी फिनटेक कंपनी है, आ, तो उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट भी स्टेप्स लेना चाह रही है विद the Saudi government, दोनों का मिल के आ, आ, काम करने की कोशिश कर रहे हैं जिसके अंदर मौके बढ़ाए जाएं क्रॉस कोलैबोरेशन के और काम करने के।
हम्म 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 सही।
तो सऊदी के अंदर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। I think it will be one of the biggest success stories that हम अपनी ज़िंदगी में देखेंगे कि जैसे उनने अपने मुल्क को बदला है और ट्रांसफॉर्म किया।
हम्म
और हमारे लिए और ज़्यादा खुशी की बात है क्योंकि हमारा मुस्लिम भाई है, सऊदी मुस्लिम कंट्री है।
बिल्कुल ऐसी है।
तो अगेन मैं लोगों को बोलता हूँ जी जब वो इतना चेंज लेकर आ सकते हैं और इतनी अपनी चीज़ें बेहतर कर सकते हैं, सही है उनके पास ऑयल है, उनके पास अल्लाह का बहुत बड़ा एक वो <laughs> दी हुई चीज़ है, लेकिन उनके भी लोग जो हैं उनने भी अपनी एक चेंज लेकर आए, एक माइंडसेट का भी चेंज लेकर आए।
हम्म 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 कुदरती ज़खायर तो हमारे पास भी बहुत हैं।
जी हमारे पास भी बहुत है, उनको अब आप सही तरीके से यूज कैसे करें, मेन चीज़ ये है।
जी जी हाँ, बिल्कुल ऐसे है।
So that is what we need to focus on. जो माइंडसेट चेंज हुआ है सऊदियों का वो देखने लायक है कि वो लोग कैसे जो पहले इतने मे भी मेहनत नहीं करते हो या इतना काम नहीं करते हो, उनकी भी जो यंग पॉपुलेशन है वो अपने मुल्क को बदल रही है।
हम्म
जो his highness M B S हैं वो thirty five thirty six year old हैं I believe. तो आप उनकी टीम के किसी भी बंदे को देखते हैं, they're also young.
हम्म हम्म
तो it is the young जो कि जो कि अपने एक चेंज लेकर आ रहे हैं।
हम्म
तो हमारे यहाँ भी यंग पॉपुलेशन, हमारी sixty five percent population is under the age of twenty five, तो हम लोग क्यों नहीं ये चेंज लेकर आ सकते?
hmm सही।
तो ये यंग से यंग लोगों की तरफ से ये चेंज आने की जरूरत है। और ऐसे लोग बोलते हैं जी हमारा कल्चर ऐसा नहीं, हमारा यानी सऊदी और हमारा कल्चर बहुत सिमिलर है, तो अगर उनने किए तो हम भी करें, मेहनत करें।
हम्म बिल्कुल।
<laughs>
अच्छा, हमारे यहाँ एक और कॉन्सेप्ट है महमूद साहब कि हमारे बच्चे जो हैं वो अब हम उनको, पहले तो हमारा बड़ा सिंपल एक तरीका होता था जी कि इंटरमीडिएट के बाद आपने ग्रेजुएट करना है, लड़कों को कुछ बेहतर पढ़ाई करनी है और लड़कियां भी चाहें तो मतलब इस तरह से सिलसिला चलता था, और then university और स्पेशलाइजेशन है अगर। अब बच्चों में बड़ा एक डिफरेंट एक चीज़ ये आ गई है कि जी स्किल ज़्यादा ज़रूरी है, डिग्री की अहमियत नहीं है। और बाज़ जो अगर मैं कंपनीज की बात करूं, बाज़ फोरम्स की मैं बात करूं, तो मेरी ऑब्जर्वेशन भी ऐसी है कि वहाँ पे आपकी बच्चे कहते हैं बॉडी लैंग्वेज को आपकी देखा जा रहा है, आपकी डिग्री को नहीं देखा जा रहा, आपकी स्किल्स को देखा जा रहा है। तो ये बात किस हद तक आप समझते हैं कि सही है?
जी, मैं इसमें शुरू करते हुए जो आपने पहला पॉइंट बोला कि you know बच्चों को ज़्यादा पढ़ाते थे, बच्चियों को भी थोड़ा वो, उसमें सबसे बड़ा जो हमारे लिए इशू जो मुझे लगता है हमारे मुल्क के अंदर है वो ये है कि fifty one percent of our population are women, हम उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं देते। Uh, ये सिर्फ हमारी लोअर क्लास में नहीं है, मिडिल क्लास में नहीं है, हायर क्लास में भी है। आप जहां देखेंगे अगर बेटा चाहे लायक हो ना हो वही सी ई ओ बनता है, बेटी नहीं बनती चाहे वो जितनी भी लायक हो, which is extremely unfortunate.
ऐसे है। hmm
तो सबसे पहले तो जो मैंने आपको बताया था कि हमारा मिशन है कि हम लोग इन्वेस्टर बेस मुल्क की बढ़ाएं, उसमें जो मेरी नंबर वन प्रायोरिटी है वो ये है कि जो हाउस वाइफ्स हैं उनको बता सकें कि आप स्टॉक मार्केट में कैसे इन्वेस्ट कर सकती हैं, ताकि उनको अपनी उनकी भी एक जो उनको एक लगता है कि जी मुझे जो है हर वक्त चाहे जितनी भी उन काबिल हों लेकिन घर पे बैठ के मियाँ से ही वेट करना है कि वो पैसे देगा, वो खुद पैसे कमा सकती हैं अपनी सेविंग के थ्रू।
हम्म
वो स्टॉक मार्केट में पैसे लगाएं, लाख रुपए जो है वो डेढ़ लाख भी हो सकता है, दो लाख भी हो सकता है, उनको खुद फाइनेंशियल डिपेंडेंसी जो उनकी है वो खत्म हो सकती है। तो हमें सबसे पहले जरूरत यह है कि हम लोग अपनी बच्चियों को उतने ही मौके दें जितने हम अपने बच्चों को देते हैं, क्योंकि fifty one percent of our population are women, और उनको आके उनकी उनकी ग्रोथ और उनकी you know उनकी नॉलेज बढ़ाना और उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी देना जो है वो मुल्क के लिए क्रिटिकल है।
हम्म
क्योंकि आप खुद सोचें अगर आप अपनी आधी से ज्यादा पॉपुलेशन को साइडलाइन कर देंगे तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे?
हम्म एग्जैक्टली।
वो जो ह्यूमन कैपिटल आपका है वो जाया हो जाता है, क्योंकि आप आधी पॉपुलेशन को आप उनके जो उनके पास जो लेवल है जिसपे वो पहुंच सकते हैं उस तक पहुंचने देते नहीं है।
हम्म हम्म सही।
और आपने जो आगे सवाल किया था कि कैसे आगे उसके अंदर हम लोग कर सकते हैं, तो वो ज़रूरी ये है कि हम लोग अगेन डिग्री होगी तो आपको आगे स्किल्स के लिए कहीं नौकरी मिलेगी, अगर डिग्री नहीं होगी तो आपको आगे, अगर there two ways about it.
हम्म
लोग कहते हैं जी मैं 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 पढ़ाई में अच्छा नहीं था लेकिन मैं स्ट्रीट स्मार्ट हूँ।
हम्म
स्ट्रीट स्मार्ट होना ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी है, स्किल सेट बिल्कुल ज़रूरी है, लेकिन हमारा एक एक मुल्क का या मुल्क का तो नहीं दुनिया का ही एक वो कायदा बना हुआ है कि अगर आप के पास डिग्री नहीं होगी तो आपको तो जॉब नहीं मिलेगी।
हम्म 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 हम्म
सो It is, और और दूसरी बात यह कि आप चाहे जितने भी स्ट्रीट स्मार्ट हों, जो पढ़ाई से आपका दिमाग खुलता है, जो उसके थ्रू आपकी एक एक आपका एक दिमाग की थिंकिंग का तरीका बदलता है, वो बगैर पढ़ाई के नहीं होगा।
बिल्कुल ऐसे। हम्म हम्म हम्म
तो degree, that is why we always emphasize कि डिग्री और मुल्क दुनिया भर में होता है कि आप डिग्रीज की तरफ जाएं और फिर स्किल्स की तरफ जाएं।
एग्जैक्ट। हम्म हाँ, एग्जैक्टली। अच्छा, कुछ कोई, वैसे तो आपने हर बात में आपकी एक मैसेज था, फिर भी कोई हमारी यंग जनरेशन को कोई मैसेज देना चाहें, बताना चाहें? हम्म
जी बिल्कुल, मेरा मैसेज जैसे मैंने पहले बोला, मैं रिपीट करूंगा कि मायूसी जो है वो गुनाह है, मायूस ना हो, अपनी आप मेहनत जारी रखें।
हम्म हम्म
अगर आप मेहनत करते रहेंगे तो आपको इंशाल्लाह ज़रूर अल्लाह मदद करेगा। अगेन एज I said, ज़रूरी नहीं है कि पहली दफ़ा में ही आपको जो है सक्सेस मिल जाए। लोग मेहनत करते रहते हैं और कोशिश करते रहते हैं, and it is never too late to learn new things. कोई उम्र जो है वो लेट नहीं हो जाती नई उम्र शुरू करने की या नई चीज़ करने की, और कोई काम भी बहुत छोटा नहीं है।
हम्म
जो भी काम है आप उसको दिल लगा के करें, और आप बहुत खुशकिस्मत होंगे अगर आप ऐसा काम कर सकें जिसका आपको शौक हो, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि जिस चीज़ का आपको शौक होगा, अगर आप उसी वही काम कर रहे होंगे तो वो आपको काम नहीं लगेगा, आपको उसमें मजा आएगा।
हम्म सही, बिल्कुल। अ, हमने यंग जनरेशन के हवाले से अपनी अ, बड़ी बात की, आपने भी बहुत अ, अच्छी बात की। कुछ एक सवाल मैं आपसे और मजीद करना चाहूंगी। सीनियर सिटीजन्स बड़े एक मायूसी आ जाती है उनमें, और अ, तो उसके लिए कुछ है कि अभी आप लोग इतना ज़्यादा काम कर रहे हैं तो क्या सोचते हैं कि एक जो एज के बाद रिटायरमेंट है तो एक एक्सपीरियंस बंदा है ऑब्वियसली, क्या उसको सब कुछ पता है, सब कुछ वो जानता है, तो आगे क्या वहाँ पे फ्यूचर खत्म है क्या, वो फिर मायूसी मायूसी है?
जी, इसके अंदर अगेन मैं अपनी स्टॉक मार्केट के उस पर आ जाता हूँ, तो इसके अंदर आ, सिर्फ हाउस वाइफ या सिर्फ बच्चे नहीं हैं जो कि इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो देखें फाइनेंशियली किसी के ऊपर भी डिपेंडेंसी जब आपकी आ जाए तो आपको ओवरऑल ओवरऑल जो आपका मोरल है वो डाउन कर देता है। तो अगर लेट से कि कोई सीनियर सिटीजन है और वो रिटायर हो गए हैं, नाउ वो अपने बच्चों की तरफ देखते हैं कि जी वो उनके खर्चे चलाएं, तो उस पर एक उनको ऑब्वियसली पूरी जिंदगी वो आपके बच्चों को अपने चलाते रहे, then they have to look at their kids कि जी वो अब हमें आगे हमारी मदद करें।
हम्म हम्म hmm
तो stock exchange is a great way for them as well कि जो उनकी सेविंग्स हैं वो भी STOCK EXCHANG, जरूरी नहीं है कि सिर्फ STOCK EXCHANGE में इन्वेस्ट करें, और चीजें भी हैं और मौके भी हैं।
सही।
अगर किसी को लगता है कि जी मेरे लिए I need a stable return, कि मुझे बैंक में ही पैसे रखने हैं, तो वैसे कर लें।
hmm हम्म
लेकिन इसमें keep investing and keep learning. अगर आप सीनियर सिटीजन भी हैं तो उसमें भी अगर आपको फॉर एग्जांपल स्टॉक मार्केट का नहीं पता या फाइनेंस म्यूचुअल फंड्स का नहीं पता, एक और तरीका होता है INVESTMENT का, तो इनके बारे में सीखें, इधर इन्वेस्टमेंट्स करें ताकि आपको किसी के ऊपर डिपेंडेंसी डिपेंडेंसी जो है आपकी वो ना आए किसी के ऊपर।
सही, thank you so much, बहुत शुक्रिया आपका फॉर हैविंग अस। सारी बातें आप लोगों ने यकीनन सीखी होंगी और समझी होंगी। इजाज़त दीजिए बैठक से फायजा कुरैशी को Voice of Sindh से। Stay tuned Voice of Sindh. अल्लाह हाफिज़।